चलिए आज हम देखते हैं कुछ और प्रॉपर्टीज इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस में। लास्ट क्लासेस में हमने टैन की प्रॉपर्टीज देखी थी और देखिए टैन में मैंने आपको बहुत सारे केसेस बताए थे, ठीक है, कि अगर x y less than zero है, x and y greater than zero है एंड सो ऑन, ठीक है, ऐसे केसेस हमने देखे थे। साइन में भी ऐसे केसेस हैं लेकिन हम वो केसेस नहीं देखेंगे। अच्छा, वहाँ पे टैन में जो हमने केसेस बताए थे उसका एक रीज़न था, मैंने आपको बोला था उसके कुछ क्वेश्चंस मैंने देखे हैं जो बोर्ड में पूछे गए हैं या फिर बुक में भी ऐसे क्वेश्चंस हैं, तो इस वजह से वो सारे केसेस मैंने आपको बताए, उसके बेसिस पे आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। साइन में सिंपल वाला फॉर्मूला लगेगा तो हम सिर्फ साइन का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म, हाँ, sine inverse x plus sine inverse y is equal to, ठीक है, सीधा सीधा फॉर्मूला है साइन इनवर्स। अब देखिए इसके अंदर लिखना क्या है वो हम समझते हैं। अभी sine A plus B inverse में देखो अलग अलग हो जाता है, तो हम साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला अगर लिखें, अब मुझे मालूम है इलेवेंथ क्लास में हमने साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है। Sine A plus B is nothing but sine A cos of B plus cos A and sine of B, ठीक है, ये हो गया। अब मुझे करना क्या है, ये फॉर्मूला बनाने के लिए ये सारी चीज़, मतलब ये जो पूरा फॉर्मूला है ना, इसको आपको साइन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूँगा, इस साइन ए को ऐसे का ऐसे रहने देता हूँ, ठीक है, कॉस को अगर मैं साइन के फॉर्म में लिखता हूँ तो ये हो जाएगा one minus sine square B, fine. अच्छा, अब प्लस ये sine B as it is हो जाएगा, ठीक है, साइन बी तो एज इट इज लिख दिया, इंटू कॉस ए को हम क्या लिख लेंगे साइन के फॉर्म में, under root one minus sine square A. ये तो मालूम है sine square theta plus cos square theta one होता है, तो cos theta is one minus sine square theta root में, वो फॉर्मूला हमने लगा लिया। अब इस फॉर्मूले के बेसिस पे, ठीक है, ये जो मैंने डिराइव किया फाइनली साइन के फॉर्म में, इसको मैं यहाँ पे बस फिट करूंगा। क्या, साइन ए की जगह आप एक्स ले लीजिए, साइन बी की जगह आप वाई ले लीजिए, ठीक है। तो साइन ए यानी कि x under root one minus, देखो साइन बी को मैंने y माना है तो साइन स्क्वायर बी है यानी वाई स्क्वायर आ जाएगा, बीच में प्लस का साइन, फिर साइन बी यानी कि y, ठीक है, साइन बी यानी कि y और वन माइनस साइन स्क्वायर यानी कि one minus x square, fine. ये फॉर्मूला बन गया sine inverse x plus sine inverse y का, sine inverse x root one minus y square plus y root one minus x square, ठीक है। अब यहीं पे अगर माइनस होता, मुझे मालूम है फॉर्मूले में माइनस अगर होता है तो बीच में सिर्फ एक माइनस साइन आता है साइन में, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अगर मुझे sine inverse x plus y की बजाय sine inverse x minus y मिलता तो मैं sine inverse x root one minus y square minus y root one minus x square, ये लिख लेता, ठीक है। तो ये हमने दो फॉर्मूले देख लिए, sine inverse x plus sine inverse y और sine inverse x minus sine inverse y, ठीक है, ये दो फॉर्मूले हो गए। अच्छा, इसके बाद हम कॉस का भी फॉर्मूला देखेंगे। अब देखिए cos inverse x and cos inverse y, इसका मुझे फॉर्मूला लिखना है। अब देखिए मैं यहाँ पे कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला सबसे पहले तो लिखता हूँ। तो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला हो जाएगा cos A cos B minus sine A sine B, ठीक है, ऐसे ही है ना, cos A cos B minus sine A sine B, यही हमारा फॉर्मूला है कॉस ए प्लस बी का। अब देखिए क्योंकि हम कॉस का फॉर्मूला पढ़ रहे हैं तो मुझे हर चीज़ कॉस में चाहिए, जैसे हमने साइन का फॉर्मूला पढ़ा तो मुझे हर चीज़ किस में चाहिए था, साइन के फॉर्म में। तो इस कॉस ए कॉस बी को तो रहने देते हैं, साइन ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, हम्म, साइन ए को लिख सकता हूँ root one minus cos square A, और इसी तरह से साइन बी को लिख सकता हूँ root one minus cos square B, ठीक है, और cos A cos B as it is आ जाएगा, ठीक है। अब कॉस ए को मैं एक्स और कॉस बी को अगर वाई लिखता हूँ, ठीक है, तो ये cos inverse x plus cos inverse y will be cos inverse bracket में x y minus one minus x square root में and multiply one minus y square, ये भी रूट में, ठीक। अब इसी तरह से अगर cos inverse x minus cos inverse y मिलता, हम्म, तो अगर यहाँ पे a माइनस बी होता तो यहाँ बीच में प्लस आ जाता, दैट मीन्स यहाँ पे बीच में प्लस आ जाता। तो ये हो गया cos inverse x plus cos inverse y का formula and cos inverse x minus cos inverse y का फॉर्मूला, ठीक है। तो यहाँ जब कॉस के केस में जब यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस है, जब यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस है। सिमिलरली साइन में, हाँ, जब यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस है, जबकि यहाँ प्लस है तो यहाँ भी प्लस है। साइन में x है तो उसके साथ root one minus y square, अगर y है तो उसके साथ root one minus x square है, जबकि कॉस में या तो एक्स वाई साथ साथ है या तो रूट रूट साथ साथ है, ठीक है। अब देखिए ये जो दो फॉर्मूले हमने अभी समझे हैं इस पे कुछ क्वेश्चंस हम करेंगे, ठीक है, और देखते हैं। अभी यहाँ पे sine inverse eight upon seventeen, sine inverse three by five, ठीक है। अभी sine inverse x plus sine inverse y के जैसे कि मैंने आपको बताया और भी फॉर्मूलेज हैं, अलग अलग कंडीशंस हैं, लेकिन that is not required as per standard twelfth, तो इसलिए वो मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ जितनी ज़रूरत है हम उतना ही कर रहे हैं, ओके। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया हुआ है, देखिए मैं यहाँ पे सीधा sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला लगा दूंगा और मुझे रिजल्ट जो है साइन में मिल जाएगा, और उसको फिर टैन में कन्वर्ट करना कोई बड़ी बात नहीं है। अब यहाँ पे मैं फॉर्मूला लगाता हूँ तो इसको मैं x मान लेता हूँ, इसको मैं y मान लेता हूँ। फॉर्मूला कहता है sine inverse x plus sine inverse y is equal to, ठीक है, क्या है साइन इनवर्स ब्रैकेट में x root one minus y square plus y root one minus x square, ये हो गया। हम वैल्यूज पुट करेंगे तो this thing becomes sine inverse bracket में x, नाउ x की जगह क्या लिख लूंगा, eight upon seventeen under root one minus y square, y की जगह क्या लिख लूंगा, थ्री अपॉन फाइव, ठीक है ना, और थ्री अपॉन फाइव का square, I am sorry, plus y की जगह लिखूंगा थ्री अपॉन फाइव, ठीक है, इतना हो गया। अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर की जगह लिख लूंगा एट अपॉन सेवनटीन, ठीक है, इसका होल स्क्वायर, तो एट बाय सेवनटीन का स्क्वायर, फाइन, ये हो गया। अच्छा, इतना करने के बाद अब मुझे इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है, मेरा आंसर अपने आप आएगा, ठीक है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब जब तक मैं बोर्ड रब कर रहा हूँ आप लोग इसको फटाफट कीजिए और बताइए क्या आंसर आ रहा है आपका। हाँ जी, हो गया। अच्छा, अब ये देखिए, ये आपको मिल जाएगा साइन इनवर्स ब्रैकेट में eight upon seventeen into one minus three upon five का होल स्क्वायर अंडर रूट में ये फोर अपॉन फाइव बन जाएगा, ठीक है, ऐसे ही है ना। अच्छा, plus three upon five into eight upon seventeen will become fifteen by seventeen. Now this become sine inverse, हाँ कुछ कैंसिल हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, थर्टी टू, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव और ये सेवनटीन इंटू फाइव ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने नी-, देखिए इसको कैंसिल आउट नहीं किया, नीचे मुझे सेम देखिए सेवनटीन इंटू फाइव, सेवनटीन इंटू फाइव मिल रहा है, ठीक है। तो सेवनटीन इंटू फाइव कितना हो जाएगा, एटी फाइव, डिनोमिनेटर मुझे मिल जाएगा एटी फाइव, न्यूमरेटर में, अ, फोर एंड सेवन, ठीक है, तो सेवेंटी सेवन ये मुझे मिल जाएगा साइन इनवर्स सेवेंटी सेवन अपॉन एटी फाइव, वो मेरा आंसर आ गया, ठीक है। अब आगे आपको बोला है कि इसको tan इनवर्स, अ, में भी प्रूव करना है, जैसे वो मैंने रब कर दिया वहाँ पे tan इनवर्स दिया हुआ था, तो ये तो हम पीछे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर मुझे साइन इनवर्स समथिंग दिया हुआ है उसको tan इनवर्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, बहुत सिंपल है ना। अभी देखिए मुझे इसमें सिर्फ क्या करना है, एक ट्रायंगल बनाना है, ठीक, और ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन पी, एटी फाइव हो जाएगा एच, मुझे ये साइड निकालनी है और tan में उसको कन्वर्ट करके लिख देना है, ठीक है। तो, अ, हमारे पास आ जाएगा eighty five square minus seventy seven square under root में विल बी दिस साइड, जिसको मैं क्या कर सकता हूँ एटी फाइव प्लस सेवेंटी सेवन। देखिए बहुत बड़ा कैलकुलेशन है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं eighty five and seventy seven, eighty five minus seventy seven, a square minus b square, a plus b and a minus b, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह, फिफ्टीन सिक्सटीन इंटू ये हो जाएगा। अब टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू सिक्सटीन, ठीक है, तो that will be nine four ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो हमें तीसरा साइड मिल जाएगा थर्टी सिक्स। इसको आप tan inverse seventy seven upon thirty six लिख सकते हैं। ये हो गया हमारा प्रूफ, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं था। नेक्स्ट ये क्वेश्चन देखते हैं हम। अब देखिए यहाँ पे बोला cos inverse twelve by thirteen plus sine inverse three by five equals to sine inverse fifty six by और सिक्सटी फाइव। अब इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे कॉस है, यहाँ पे साइन है, जबकि हमने फॉर्मूला पढ़ा है साइन एंड साइन, मतलब साइन प्लस साइन या साइन माइनस साइन या फिर कॉस प्लस कॉस या कॉस माइनस कॉस। अब मुझे चाहिए कि या तो मैं इस कॉस को साइन में कन्वर्ट करूँ या तो इस साइन को मैं कॉस में कन्वर्ट करूँ, ठीक है। अब वहाँ मुझे रिजल्ट चाहिए साइन के फॉर्म में, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इस कॉस को साइन में कन्वर्ट कर देता हूँ, ठीक है, वो ज़्यादा सिंपल होगा। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए देखिए फाइव ट्वेल्व एंड थर्टीन ये ट्रिपलेट होते हैं, ऐसे ही है ना, हाँ, five, this is twelve and this is thirteen. अगर ट्रिपलेट आपको याद नहीं भी है तो नो प्रॉब्लम, आप पाइथागोरस थ्योरम से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आपको पीछे बताया हुआ है। तो मैं इस कॉस इनवर्स ट्वेल्व बाय थर्टीन को देखिए, ये हमारा हो गया एंगल। अब कॉस क्या होता है, बी अपॉन एच, बेस हो गया ट्वेल्व, हाइपोटेन्यूज हो गया थर्टीन, तो फिर ये परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम से निकालेंगे, twelve square, thirteen square minus twelve square, twenty five मिलेगा, उसका रूट फाइव। तीसरा साइड हमने निकाल लिया। अब कॉस अगर ट्वेल्व बाय थर्टीन है तो साइन क्या बन जाएगा, फाइव बाय थर्टीन, तो साइन इनवर्स फाइव बाय थर्टीन हमारे पास आ गया, ठीक है, इतना हो गया। अच्छा, उस साइन इनवर्स को हम एज इट इज लिखेंगे, यानी कि साइन इनवर्स थ्री बाय फाइव, अच्छा इज इक्वल टू, अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, sine of x, sine inverse x and sine inverse y का फॉर्मूला लगाऊंगा, जो कि है sine inverse x root one minus y square, ठीक है, plus y root one minus x square, ऐसे ही है। तो यहाँ पे दिस फाइव बाई थर्टीन को हम x मान लेते हैं और थ्री बाई फाइव को हम y मान लेते हैं। प्लस है तो किसी को भी x किसी को भी y मानो, कोई फर्क नहीं पड़ता। माइनस होता तो पहले वाले को x दूसरे वाले को y। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे sine inverse x root one minus y square, मतलब five by thirteen root one minus three by five का स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस y यानी कि थ्री बाय फाइव, ठीक है, three upon five root one minus, यहाँ पे क्या है फाइव बाय थर्टीन है, तो हम लिख लेंगे फाइव बाय थर्टीन का स्क्वायर, ये हो गया। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, तो ये फर्दर हो जाएगा साइन इनवर्स, ठीक है, फाइव बाय थर्टीन हो गया, और one minus three by five का स्क्वायर, इसको जब हम सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा फोर अपॉन फाइव प्लस आ जाएगा थ्री अपॉन फाइव को एज इट इज लिख लेते हैं, और one minus five by thirteen हो जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टीन, है ना, जो कि यहाँ पे कॉस की वैल्यू थी, ठीक। अच्छा, अब इसको हम क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स, देखिए यहाँ पे एलसीएम दोनों का सेम आना है, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी एंड ट्वेंटी इज फिफ्टी, तो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, है ना। इसको हम लिख सकते हैं साइन इनवर्स फिफ्टी सिक्स अपॉन सिक्सटी फाइव, जो कि मुझे प्रूव करना था, ठीक है। इजी था ये भी। तो ये दो क्वेश्चन है आप लोग के, आप लोग के लिए, cos inverse four upon five plus cos inverse twelve by thirteen is equal to cos inverse thirty three upon sixty five, और sine inverse three by five minus sine inverse eight by seventeen equals to cos inverse eighty four by eighty five. ये दो क्वेश्चन है आपको प्रूव करने हैं।